हे एवरीबॉडी, मेरा नाम है मनीष। गाइस, ये ट्रिपल सी की introduction to computer first unit का सेकंड लेक्चर है। इससे पहले एक लेक्चर हो चुका है और ये सेकंड लेक्चर है जो कि होगा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंप्यूटर, यानी कि कंप्यूटर की विशेषताओं के ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो इसमें विशेषता आएगी कंप्यूटर की वो होगी गति, यानी कि स्पीड। देखिए, अगर कंप्यूटर की स्पीड की बात करें तो अगर कंपेयर करेंगे तो यानी कि हम करेंगे ह्यूमन से, यानी कि एक इंसान से। अगर इंसान से कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली कंप्यूटर की स्पीड जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर एक इंसान से। कंप्यूटर एक सेकंड में, सेकंड के हिसाब से भी काम कर सकता है, जबकि इंसान जो है वो अपना टाइम अलग-अलग होता है तो वो उस हिसाब से काम कर सकता है। जबकि कंप्यूटर क्या कर सकता है, एक सेकंड में काफ़ी गणना यानी काफ़ी कैलकुलेशंस कर सकता है, जो कि उसी काम को करने में इंसान को बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो देखिए, इसकी जो स्पीड होती है वो हम हर्ट्ज़ में यानी कि एच जेड में नापते हैं, जो कि आप कंप्यूटर में भी जब आप परचेज़ करते होंगे आपने देखा होगा प्रोसेसर लिखा आता है टू गीगा हर्ट्ज़ और फोर गीगा हर्ट्ज़, इस तरीके से आता है। तो वो गीगा हर्ट्ज़ में अपनी स्पीड को दिखाता है, शो करता है। उसके बाद देखिए, इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम 10 से 40 million arithmetic calculation per second computer में कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आप इसे आप देखें इंसान के से कंपेयर करें तो आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा इंसान से बहुत कहीं आगे है स्पीड के मामले में, और इसकी गति बहुत ज़्यादा होती है। इवन सेकंड्स में ये बहुत सारे कैलकुलेशंस कर सकता है। अभी आपको मैंने बताया था ten to forty million arithmetic calculation. Arithmetic means जो ये मैथमेटिकल होती हैं, प्लस माइनस गुणा जितनी भी होती हैं ये सब। तो इस तरीके से हमने गति के बारे में देख लिया है। अब देखते हैं दूसरी जो विशेषता है, दूसरी विशेषता है इसकी एक्यूरेसी। एक्यूरेसी देखिए, एक्यूरेसी का मतलब है कि वो उस काम को कितने सही तरीके से कर रहा है, कितना एक्यूरेट है। देखिए, अगर आप कंप्यूटर की बात करें तो उसमें भी गलती आ सकती है, एरर आ सकती है, जो कि आपने देखी होंगी एरर्स आती हैं बहुत सारी, पर वो एरर्स ज़्यादातर जितनी भी होती हैं, देखिए पहली बात तो ये होता है कि एरर्स बहुत कम आती हैं, मीन्स बहुत कम प्रोबेबिलिटी यानी कि बहुत कम चांसेस होते हैं कि एरर आए। फिर भी अगर कोई एरर आता है तो उसमें वही माना जाता है कि या तो वो कोई टेक्निकल या जिस जो भी उस पर वर्क काम कर रहा है इंसान, ये उसकी गलती हो सकती है। कंप्यूटर को ये माना जाता है कि उसमें कोई एरर नहीं है, क्योंकि आप जब देखिए कोई भी काम किसी भी इंसान को देंगे तो वो क्या करेगा, वो उस काम को हो सकता है अगर उस काम को पाँच बार उससे करवाएँ तो हर बार वो डिफरेंट रिजल्ट दे, हो सकता है वो डिफरेंट रिजल्ट दे, पर कंप्यूटर क्या होगा, वो हर बार एक ही टाइप का रिजल्ट देगा। मीन्स वो जो उस रिजल्ट है वो उस रिजल्ट को चेंज नहीं करेगा, यानी कि उसमें कोई गलती नहीं है, वो उस पूरी तरह एक्यूरेट है। तो अगर वो एक्यूरेट होगा तो उसका रिजल्ट जो है वो पूरी तरह बिल्कुल सही आएगा। तो यानी कि बिना गलतियों के, यानी कि एक्यूरेट काम करना भी इसकी एक विशेषता है। उसके बाद आते हैं तो एक विशेषता और है इसमें, वो है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी का मतलब है कि ये कितनी देर तक, इसकी क्या क्षमता है कि वो कितनी देर तक काम कर सकता है। देखिए फिर इंसान से ही कंपेयर करें तो इंसान कुछ देर काम करने के बाद वो थक जाता है, ब्रेक लेता है, पर कंप्यूटर में ऐसा नहीं है। कंप्यूटर में उसकी इलेक्ट्रिसिटी आनी चाहिए और मेंटेनेंस होना चाहिए, उसके बाद उसे कभी कंप्यूटर को ज़रूरत नहीं है कि वो रुके, थके या उसे ब्रेक चाहिए। वो हमेशा काम अपना उसी स्पीड से करता रहेगा, कोई एरर या कुछ नहीं आएगा। कुछ ऐसे जैसे इंसान में थकावट हो जाती है तो इस तरीके की कोई बात नहीं आएगी, वो अपना काम सालों साल करता रहेगा और बिना किसी एरर या किसी भी ब्रेक वगैरह के। तो ये इसकी जो है तीसरी विशेषता थी, कंसिस्टेंसी। चौथी विशेषता आती है इसमें स्टोरेज कैपेसिटी। स्टोरेज कैपेसिटी की बात करें तो देखिए कंप्यूटर में अगर माना जाए तो एक तरीके से अनलिमिटेड स्टोरेज कैपेसिटी होती है। मानिए आपके पास हार्ड डिस्क है, वो भर जाती है, उसके बाद आप नई हार्ड डिस्क लगा सकते हैं। मीन्स आपके पास पॉसिबिलिटी तो ये है ना कि आप जो है स्टोरेज जो है उसका अनलिमिटेड बढ़ा सकते हैं। तो इंसान को अगर देखें तो उसकी स्टोरेज कैपेसिटी जो है वो कम होती है, यानी कि अगर वो आज किसी टास्क को याद रखता है, हो सकता है वो कल भूल जाए या परसों भूल जाए। पर कंप्यूटर में क्या है, आप छोटे से छोटा टास्क या बड़े से बड़ा टास्क आप सेव करेंगे तो हूबहू वैसा ही टास्क जो है आपको बाद में भी मिलेगा। और आप कितनी भी क्षमता का यानी कि कितना भी बड़ा टास्क जो है इसमें सेव कर सकते हैं। तो इसी, इसी तरीके से इसके लिए जो है हमने यहाँ पर अनलिमिटेड स्टोरेज जो है यूज़ किया है। तो कंप्यूटर की ये, ये भी एक विशेषता है कि वो किसी भी लिमिट तक जा सकता है क्षमता के मामले में। उसके बाद जो अगली जो इसकी विशेषता है वो है फ्लेक्सिबिलिटी। फ्लेक्सिबिलिटी का फ्लेक्सिबिलिटी की बात की जाए तो इसका मतलब ये है कि ये कितना एफिशिएंट है किसी काम को करने में। फ्लेक्सिबल का मीन्स अगर एक कोई इंसान फ्लेक्सिबल है तो वो बहुत सारे काम कर सकता है। हालांकि अगर कंप्यूटर में अगर फ्लेक्सिबिलिटी है यानी कि जो इसकी विशेषता है उसमें यह है कि देखिए अगर और मशीनों की बात करें तो वो बहुत सारे टास्क नहीं करती हैं, एक ही पर्टिकुलर का टास्क जो है वो लूप में बार बार वही काम किए करती करती जाती है। जैसे कि आप वॉशिंग मशीन ले लें या टेलीविज़न ले लें, वो एक पर्टिकुलर का टास्क करती हैं जो कि वो फ्लेक्सिबल नहीं है। तो अगर कंप्यूटर की बात करें तो वो बहुत सारी बहुत सारे तरीके के काम करता है, जैसे कि आप रेलवे में भी काम करता है, वो डॉक्टर्स के लिए भी काम करता है, मशीन्स जो यूज़ होती हैं, प्रिंटर, फैक्स, मूवीज़ और operation theatre, manufacturing hub, bridges, सब चीज़ों में जो है वो काम करता है। उसके बाद जो है ये दिखाता है कि उसकी फ्लेक्सिबिलिटी कितनी है, मीन्स वो हर फील्ड में अपना कंट्रीब्यूशन देता है, यानी कि वो फ्लेक्सिबल है किसी भी काम को करने के लिए। तो फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो भी एक इसकी विशेषता है। तो ये देखिए विशेषता जो मैंने बताई हैं ये सभी जो हैं बहुत कॉमन वाली विशेषताएं बताई हैं। हालांकि और भी 25 तरीके की विशेषताएं होती हैं, पर ये जो हैं Exams में सबसे ज़्यादा पूछी जाती हैं या इनको बहुत ज़्यादा रिपीटेशन मिलता है Exams में, Questions में। तो मैंने मेन तरीके की बता दी हैं, अगर आप चाहें तो और भी पढ़ सकते हैं, किसी भी बुक को डाउनलोड कर लीजिए ट्रिपल सी की और उससे पढ़ सकते हैं आप। तो इस वीडियो में हमने देखा कि इसकी कंप्यूटर की विशेषताएँ। अगली वीडियो में ज़रूर एक नया लेक्चर लेके आएंगे, शायद ये हो सकता है कि type of computer type of computers आ सकता है। तो चलिए मिलते हैं अब नए वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।